Hello friends, this is Spiritual Enlightenment. आज हम बात करने जा रहे हैं माँ दुर्गा, माँ आदिशक्ति को ऐसी कौन सी खास चीज़ चढ़ाए जिससे माँ हम पर प्रसन्न हो जाए। नवरात्रि के दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की विधि विधान से पूजा करने के साथ कुछ उपाय भी किए जाते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए कुछ खास चीज़ें चढ़ानी चाहिए जिससे माँ तुरंत प्रसन्न हो जाती है और अपनी कृपा भर भर के बरसाती है। नवरात्रि के दौरान पूजा में हर कोई माँ को प्रसन्न करने के लिए उनकी पसंद की वस्तुएं उन्हें अर्पित करते हैं। माँ को प्रसन्न करने के लिए लाल चुनरी चढ़ाते हैं, लाल, सफ़ेद या पीले रंग के फूल भी चढ़ाते हैं। लेकिन पौराणिक कथाओं के अनुसार नवरात्रि में माँ दुर्गा को अगर यह वस्तु चढ़ा दी जाए तो माँ तुरंत प्रसन्न हो जाती हैं। माँ दुर्गा को, माँ आदिशक्ति को समी पत्र चढ़ाना बहुत ही शुभ होता है। इसको चढ़ाने से माँ बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाती है और कृपा बरसाती है। मान्यता है कि भगवान श्री राम ने लंका विजय के लिए माँ दुर्गा की नौ दिनों तक कठोर पूजा की और उन्हें शमी पत्र भी चढ़ाया था। इस कारण माँ दुर्गा को शमी पत्र चढ़ाना अत्यंत लाभकारी माना जाता है। इसके अलावा नवरात्रा पूजन में देवी की पूजा में हर समय लाल चंदन और रोली का प्रयोग करना चाहिए। नवरात्रि पूजन सामग्री में अक्षत यानी चावल को प्रमुख सामग्री में से एक माना जाता है। नवरात्रि पूजन में अक्षत के प्रयोग में यह सावधानी जरूर बरतनी चाहिए कि चावल के दाने टूटे हुए बिल्कुल नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी पूजा स्वीकार नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, यह थी वह खास वस्तुएं जिन्हें चढ़ाने से माँ तुरंत प्रसन्न हो जाती है और अपनी कृपा बरसाती है। तो आप भी इस नवरात्रा पर माँ को प्रसन्न करने में कोई कसर न छोड़े। हैप्पी नवरात्रा।